नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ एक लेख की जो INDIAN EXPRESS में लिखा है। माननीय प्रधानमंत्री जी के जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के चेयरमैन हैं SRI BIBEK DEBROY साहब, इस लेख के बाद पूरे देश में राजनीतिक सियासत जारी हो गई और ये होना स्वाभाविक भी है, क्योंकि ये हैं तो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के अध्यक्ष, लेकिन अमूमन हम लोग देखते रहे हैं कि जो इनके लेख आते हैं, इनके एक और सहयोगी भी हैं, वो भी बहुत लेख में शागिर्द हुआ करते हैं। ये वैसे वैसे मुद्दों पर लेख लिखते रहे हैं जो इकोनॉमिक तो नहीं होते हैं बहुत से मामले, वे कुछ ऐसे इशूज होते हैं जिससे ये लगता है कि ये किसी आइडियोलॉजी को प्लान्ड वे में प्रमोट कर रहे हों। और ये देखते देखते चूँकि उनके कई लेख ऐसे आए हैं, उन पर चूँकि कोई ऐसी प्रतिक्रिया नहीं आई होगी, तो इन्होंने सोचा होगा कि एक ऐसे चीज़ को उठा दिया जाए जो पूरे देश में एक बहस का मुद्दा हो जाए। तो ये एक ऐसी स्थिति हो गई है कि उनको अपनी सीमा का निश्चित तौर पर ध्यान रखना चाहिए था, क्योंकि भारतीय संविधान को पूरे तौर पर बदल देने की बात या तो कोई राजनीतिक दल की ओर से होता या भारत सरकार स्वयं कहती। इनको कहाँ से ये अधिकार मिल गया कि इन्होंने एक सजेशन दे दिया और जो उन्होंने लिखा है आर्टिकल में, उसका हिंदी अनुवाद जो मैंने देखा वो इस प्रकार है। भारत का वर्तमान संविधान काफ़ी हद तक 1935 के भारत सरकार के अधिनियम पर आधारित। 2002 में एक समिति बनी थी, यह भी मैं याद दिला दूँ कि ये 2002 का वक्त यही है कि जब एनडीए की सरकार थी, जिसका नेतृत्व आदरणीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी साहब कर रहे थे। संविधान की समीक्षा हेतु यह समिति बनी थी। रिपोर्ट आई, परंतु यह आधा अधूरा प्रयास था। फैक्ट यह है कि जैसे ही वो रिपोर्ट आई थी उस वक्त भी विवाद पैदा हुआ था और यही कारण था कि तत्कालीन सरकार ने इसे फिर आ, मेरे ख्याल से पेश नहीं किया था। इसमें उन्होंने आगे लिखा है, हमें पहले सिद्धांतों से शुरुआत करनी चाहिए, जैसा कि संविधान सभा की बहस में हुआ था।
दो के लिए भारत को किस संविधान की ज़रूरत है? अब मैं यहाँ पर यह पहले कह दूँ कि एक तरफ तो जब यह सरकार बनी थी 2014 में, जो इलेक्शन कैंपेन चल रहा था, उसमें भारतीय जनता पार्टी की ओर से ज़ोर शोर से ये बात उठा, कहा गया था कि प्रत्येक वर्ष दो करोड़ लोगों को रोजगार दिया जाएगा, विदेशों से काला धन वापस लिया जाएगा और प्रत्येक व्यक्ति के खाते में पंद्रह लाख रुपए दिए जाएँगे। ये तो पूरा न होना था न हुआ। आगे चलकर फिर ये कहा गया एक बार कि 2022 तक देश के किसानों की आय दुगनी हो जाएगी, ये भी नहीं हुआ। और दूसरी ओर कई ऐसी नीतियां आई, महंगाई बढ़ती चली जा रही है, पेट्रोल डीजल के दाम काफ़ी बढ़ गए, बेरोजगारी बेतहाशा बढ़ती चली जा रही है। और ऐसी परिस्थिति में चूंकि अब भारत सरकार के पास निश्चित तौर पर जनता को तो बतलाना पड़ेगा ना कि पार्टी ने चुनाव के वक्त जो बातें रखी थी उसको पूरा क्यों नहीं किया जा पा रहा। लेकिन कुछ वर्षों पूर्व माननीय प्रधानमंत्री जी ने चूँकि या पिछले साल लाल किले की प्राचीर से घोषणा कर दी कि दो हज़ार सैंतालीस में भारत पूरा विकसित देश होगा। तो मैं समझता हूं कि श्री देबरॉय साहब ने जो दो सौ सैंतालीस की चर्चा की है ये उसी से जुड़ा हुआ है। तो इन्होंने लिखा है कि दो हज़ार सैंतालीस के लिए भारत को किस संविधान की जरूरत है। कुछ संशोधनों से काम नहीं चलेगा, हमें ड्राइंग बोर्ड पर वापस जाना चाहिए और पहले सिद्धांतों से शुरू करना चाहिए। यह पूछना चाहिए कि प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, न्याय, स्वतंत्रता और समानता जैसे शब्दों का अब क्या मतलब है। हम लोगों को खुद एक नया संविधान देना होगा। यह आश्चर्यजनक है क्योंकि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, जो मूल प्रस्तावना है और जो बाद में दो शब्द समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए, ये इस देश की तहजीब के अनुकूल है, इस देश की संस्कृति के अनुकूल है, वसुधैव कुटुंबकम की नीति के अनुकूल है। मैं समझता हूं कि जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली थी जिसमें तपे तपाए नेता थे, सभी स्वाधीनता संग्राम से निकले हुए महान नेता थे हमारे देश के, चाहे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी रहे हों, सरदार पटेल रहे हों, डॉक्टर बी आर अंबेडकर रहे हों, ऐसे लोग। और कुछ लोग उस समय ऐसे थे बड़े समाजवादी नेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और श्री जयप्रकाश नारायण, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पार्ट नहीं थे। लेकिन जो संविधान बना था उस समय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहुत डिबेट हुए थे, हर अनुच्छेद पर, हर अनुच्छेद पर डिबेट हुआ था और तब ये इसे स्वीकार किया गया था। जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब, और जो ड्राफ्ट कमेटी बनी थी कॉन्स्टिट्यूशन की, उसमें भी सभी विद्वान लोग थे, तपे तपाए लोग थे, जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब कर रहे थे। अन्य जो माननीय मेंबर्स थे श्री के एम मुंशी साहब, मोहम्मद सादुल्ला साहब, श्री अल्लाडी कृष्णा स्वामी अय्यर साहब, श्री डी पी खैतान साहब, श्री एन गोपाला स्वामी साहब और बी एल मित्तर साहब। निश्चित तौर पर श्री विवेक देवराय साहब को कुछ भी सोचने के पहले यह सोचना चाहिए था कि संविधान बदलने की बात भारत सरकार की ओर से आनी चाहिए, किसी राजनीतिक दल की, की ओर से आनी चाहिए। आपने ये आर्टिकल लिखकर क्या किसी योजनाबद्ध तरीके से आप पर्दे के पीछे आपने ये बात लिखी है, और यही कारण है कि इसकी तीखी प्रतिक्रिया हो रही है, चाहे वह राष्ट्र कांग्रेस पार्टी हो, जनता दल यूनाइटेड हो, राष्ट्रीय जनता दल हो, बहुजन समाज पार्टी हो, इनके अतिरिक्त अन्य भी पार्टियां धराधर अपना विरोध प्रकट कर रही हैं। निश्चित तौर पर भारतीय संविधान को आखिर समय समय पर संशोधन होते रहे, 126 बार संशोधन हो चुके हैं। और हम ये नहीं कह सकते हैं कि हम कॉपी करेंगे पाकिस्तान जैसे देश का कि वहाँ पर कई बार संविधान बदल दिया गया, क्योंकि वहाँ पर तो लोकतंत्र कभी भी मजबूत रहा ही नहीं। या हम ऐसे देशों से भारत की तुलना नहीं कर सकते हैं जहाँ सत्ता उलटती पलटती रहती है। हमें तुलना करनी चाहिए लोकतांत्रिक देशों से, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का संविधान सत्रह सौ सतासी का है, इसमें सिर्फ 27 संशोधन हुए हैं। जापान का संविधान उन्नीस सौ सैंतालीस का है, ज्यों का त्यों है। जर्मनी का संविधान उन्नीस सौ उनचास का है। यूनाइटेड किंगडम में तो अलिखित संविधान है। फ्रांस का संविधान उन्नीस सौ अंठावन का है, ऑस्ट्रेलिया का 1901 का है, न्यूजीलैंड का अठारह सौ बावन का है, कनाडा का अठारह सौ सड़सठ का है और ब्राज़ील का उन्नीस सौ अट्ठासी का। मैं अनुरोध करता हूं श्री विवेक देबरॉय साहब से कि आप जिस समिति के चेयरमैन हैं, कृपया उसी पर आपको अपनी पूरी शक्ति लगानी चाहिए देश के विकास के लिए। और मेरा अनुरोध ये होगा भारत सरकार से कि निश्चित तौर पर ये इस, ये चूँकि बहुत गंभीर मसला है, इस पर इसको देखना चाहिए और पूरे देश में जो तीखी प्रतिक्रिया हो रही है, चूँकि खासकर कोई भी वैसा दल जो लोकतंत्र में विश्वास करता है, समाजवाद में विश्वास करता है, धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्षता में विश्वास करता है और साथ ही जो सामाजिक न्याय में विश्वास करता है, वो कभी भी इस तरह के संविधान को बदलने की, पूरे तौर पर बदलने की वकालत नहीं कर सकता है। क्योंकि हमारे संविधान में जो मूलभूत अधिकार हैं, जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, जो आरक्षण के प्रावधान हैं, ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और समाज के जो अंतिम पायदान तक का तबका का आदमी है उसके लिए भी बराबरी का अधिकार देता है, सभी को समान वोट का अधिकार देता है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बस टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।